ओम शांति। बाप दादा मधुबन, आज के मधुर मुरली। तीन पाँच दो हज़ार चौबीस, मीठे बच्चे, इस दुख धाम को जीते जी तलाक दो, क्योंकि तुम्हें सुख धाम जाना है। प्रश्न, बाप बच्चों को कौन सी एक छोटी सी मेहनत देते हैं? उत्तर, बाबा कहते, बच्चे, काम महाशत्रु है, इस पर विजय प्राप्त करो, यही तुम्हें थोड़ी सी मेहनत देता हूँ। तुम्हें संपूर्ण पावन बनना है, पतित से पावन अर्थात पारस बनना है। पारस बनने वाले पत्थर नहीं बन सकते। तुम बच्चे अभी गुल गुल बनो तो बाप तुम्हें नैनों पर बिठाकर साथ ले जाएँगे। ओम शांति। रूहानी बाप रूहानी बच्चों को समझाते हैं, यह तो बच्चे जरूर समझते हैं। हम ब्राह्मण ही हैं जो देवता बनेंगे, यह पक्का निश्चय है ना। टीचर जिसको पढ़ाते हैं जरूर आप समान बना देते हैं, यह तो निश्चय की बात है। कल्प कल्प बाप आकर समझाते हैं। आज की मुरली से मुख्य दस पॉइंट। पहली पॉइंट, पत्थर बुद्धि ऐसे हैं जो पारस बुद्धि होना ही असंभव समझते हैं। नरकवासी से स्वर्गवासी बनने में बड़ी मेहनत लगती है, क्योंकि माया का प्रभाव है। दूसरी पॉइंट, बाप खुद समझाते हैं इतना छोटा झाड़ सारे विश्व पर होता है तो वहाँ मंजिलें आदि बनाने की दरकार ही नहीं, ढेर की ढेर जमीन पड़ी रहती है। तीसरी पॉइंट, यह सारा झाड़ जड़ जड़ीभूत है, फिर नया बनता है। तुम जानते हो कलयुग से सतयुग कैसे बनता है, यह नॉलेज तुमको बाप अभी ही समझाते हैं। चौथी पॉइंट, आत्मा क्या है, परमात्मा क्या है, यह मैं समझाना ही नहीं चाहता हूँ, तो ऐसे के साथ मेहनत क्यों करनी चाहिए। बाबा ने समझाया है, ऊपर में लिखा हुआ है भगवान वाच, मैं आता ही हूँ कल्प कल्प पुरुषोत्तम संगम युग पर और साधारण मनुष्य तन में। पांचवी पॉइंट, क्रिश्चियन लोग कहते हैं क्राइस्ट से तीन हजार वर्ष पहले पैराडाइज था, वह फिर भी पिछाड़ी को आए हैं ना, तो उनकी ताकत है, उनसे ही सब सीखने जाते हैं। छठवीं पॉइंट, भाई भाई समझो, यह बहुत प्रैक्टिस करनी है। भाई का निवास कहाँ है? इस तख्त पर अकाल आत्मा रहती है। यह तख्त सभी आत्माओं के सड़ गए हैं। सातवीं पॉइंट, अभी बाप कहते हैं तुमको पतित नहीं होना है, यह ऑर्डिनेंस है। अब तो और ही तमो प्रधान बन पड़े हैं, विकार बगैर रह नहीं सकते। आठवीं पॉइंट।
बाप से भी मंत्र ले लो, यह है माया को वश करने का मंत्र, मन मना भव। यह मंत्र मिला फिर भल घर जाओ, मुख से कुछ बोलो नहीं, अल्प और वे बादशाही को याद करो। नवी पॉइंट। बाप सबको गुलगुल बनाकर नयनों पर बिठा कर ले जाते हैं। कौन से नयन? ज्ञान के। आत्माओं को ले जाते हैं, समझते हो आना तो जरूर है। दसवीं पॉइंट। बाप को याद करने से ही आत्मा पवित्र बनेंगे, फिर एक शरीर छोड़ दूसरा जाकर लेंगे। तो बाप कहते हैं मीठे मीठे बच्चों देही अभिमानी बनो, यह आदत पक्की डालनी पड़े। अच्छा, धारणा के लिए मुख्य सार। पहली पॉइंट, बाप के ऑर्डिनेंस को पालन करने के लिए हम आत्मा भाई भाई हैं। भक्ति के बीच में हमारा निवास है। हम बेहद बाप के बच्चे हैं। हमारा यह ईश्वरीय परिवार है। इस स्मृति में रहना है, देही अभिमानी बनने की आदत डालनी है। दूसरी पॉइंट, धर्मराज की सजाओं से छूटने के लिए अपने सब हिसाब किताब चुकतू करने हैं। माया को वश करने का जो मंत्र मिला है उसको याद रखते सतो प्रधान बनना। वरदान आज बाबा ने दिया, बिंदी रूप में स्थित रहे औरों को भी ड्रामा के बिंदी की स्मृति दिलाने वाले विघ्न विनाशक भव। स्पष्टीकरण, जो बच्चे किसी भी बात में क्वेश्चन मार्क नहीं करते, सदा बिंदी रूप में स्थित रहे हर कार्य में औरों को भी ड्रामा की बिंदी स्मृति में दिलाते हैं, उन्हें ही विघ्न विनाशक कहा जाता है। वह औरों को भी सामर्थ्य बनाकर सफलता की मंजिल के समीप ले आते हैं। वह हद की सफलता की प्राप्ति को देख खुश नहीं होते, लेकिन बेहद के सफलता मूर्त होते हैं। सदा एक रस एक श्रेष्ठ स्थिति में स्थित रहते हैं। वह अपनी सफलता की स्वस्थिति में असफलता को भी परिवर्तन कर देते हैं। स्लोगन आज बाबा ने दिया, दुआएं लो दुआएं दो तो बहुत जल्दी मायाजीत बन जाएंगे। ओम शांति।